तो आज मैं लेकर आई हूँ विडियो कुछ से प्लाॉंट है बारिष ना चाहिए और किन बारीशicate के जड़रत हैं है तो आज shift मैं बताने वाली हैं तो यह देखे हैंरे संदर लग रहा है और इसमें कोष न्बेखिपनày नहीं है तो आज ऐसे प्लांट बताने वाली हूं में जो आप पहुत जादा बारिस अगर आपके लगातार हो रही है तो कुछ प्लांट को आप जो है सेव कर सकते हो बारिस से और कुछ प्लांट को जो है लगातार बारिस में रख वी सकते हो तो वही आज में बताने वाली हूं आपक तो यह देखे मेरा प्लांट भी जैना हमारे यहां पर एक बारिस बहुत अच्छे से हुई है और उसी बारिस में बाहर रहा गया तो यह मेरा पिछले साल भी यहां से थोड़ा सको ड़क्स इसका खराब तरदियों में इसको निकाल के रखा तब इसकी थोड़ी रूट्स गल तो देखे एक बारिसमे आप यहां बोओज जबरदस्त त्हीं थी थी थोड़ए झालने लगा नीचे से पर लाइन पानी देरी उना प्लांट जो है और ना ही मैं इसको बारिस में रख रही हूं बस इसको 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 बचाना है यहां पर यह जादा बारी से बचाने होते हैं इनको फूरे लगातार बारिस अगर आपके यह बिल्कुल अंदर रख दीजे चाहिए नेचे कहीं बारिस ना लगे तो बस इन प्लांट को बहुत जरूरी है बचाने यह सब सक्विलेंट पैमिले से ही हैं और अगर आपको फ्लांट खराब होने लगेगा तो ज्याद पाने से इस तरह से पतियां हो जाते हैं तो आपको प्लांट आपको पता भी नीचे लेगा नीचे से गलता रहेगा उपर स लगए से तो इस देन होल बहुत जरूरी है तो अच्छा रहेगा पानी ठेहरेगा नहीं अगर पानी ठेहरेगा तो फिर प्लांस कराब हने के पूरे चांस रहेंगे यहां पर देखिए यह पूरे पानी में रखा हुआ थह बारिस में और कि मैंने कटिंग लगा उई थी औ यहां से गल गई देखिए लिद कुछी रह गई देखिए थोड़ी शी रह रही है अब यह भी गल जाएगी देर देर तो इनमें भी जो एने इनकी स्टेम जो एना मिलकुल है सॉफ्ट होती है इनमें पानी महरा रहता है तो यह खराब उने की पूरे चांस होते हैं इनको बा लगातार बारिस से वह भी अगर आपके यहां थोड़ी बारिस होती है देखिए की 15-20 नीट पारीस होते है दो-4 दिन में एक बार होती है तो आप इनको खुले में रख सकते हो उसे कोई दिकत नहीं है और आप जाओ तो खुले में नहीं रखो तो आप फिर उनको जैना ब बारिष का पानी बहुत अच्छा होता है प्लांट के लिए वैसे तो लेकिन लगातार पानी मिलता है तो इनके लिए भी हानिका रख होता है तो इस तरह से यह देपन वेक्या की व्राइटी को भी बचाना है और फोली इस इतना भी है आपके पास को थोड़ी शी बारिष यह बहुत जल्दी सरे मान पी जाते है जायदा पानी से तो इनको भी एस जाग रखदीचे कंशिता पानी की बहुत weakness कि बहुत हं अब पिर आप इनको यह आंप जो है जह हो बारिष का पानी ह sniff पर रिक निंप हो भी बारिष बचाना होता है का टैल एक यह है मेरेलिस लेली जो भी बल्बस प्लाइंट है आपके पास तो उनको जो है आप सेड में रख दीजिए उनको भी लगातार बारिश पसंदने हैं बल्ब खराब हो जाते हैं इसकी मेरी नीचे से जड़े गलने लगई और उपर से पत्या गलने लगई तो मुझे पता लग से पर हो जाने देचे पर अंदर लगए तो यहां पर है कि मैरा बैबीटीर को बैसे पानी बहुत पसंदने लेकिन यह ऑं सपलेंडा लगने देना है बस यह ने लगने देना और शिलू यह शूलां कि इस तरह पर जाब हो गया लोग बहुत ज़यादा बारिशसे को मॉसम तो बारिश लगने के बाद इनको आप रखती है, बिल्कुल बाहर ना रखें. हुआ इधर देखे यह भी मिरा एक हैं फिंकर कैक्टर तो यह विने ख्ले में रखा हुआ इस तरह से यह भी हो चान घांतर नने की अनडर देना है किस तरह से घल घ्रल गया काफSec अजी थे घ्ल देते तो देखें इन में जो इने ट्रेने जूल का सिस्टम ठीक नहीं होगा मैं तो अपने हास से पानी देती ती बिल्कुल तीन-चार दिन में या पांस दिन में एक बार पानी देती ती इनको भी उत्यादा लग गया चाहिए दिनको तो यह भी कलना इस्टा के बाद इनको अंदर डाल दीजिए यहां पर पर्पल हार्ट वैसे तो काफी अच्छा सबता लेकिन वह यह ना बहुत जाद बारिस यह बहुत जादा पसंद होती है और बारी से फुल भी बहुत ज्यादा लगते हैं प्लांट बहुत एल्दे हो जाते हैं अब बारिस लगन करने के में ऊक्ति हैं यह पोरे लगने के बाद कितना बिल्कुल इसने पूरे को कवर कर ले बहुत शंदर लगता है इसिता से उगलगल होती है तो बहुत अच्छे लगती है देखने में काफी खूसूरत लगती है इसको दशे में निया आप रख सकते हो और अगर गंटे-दो गंटे के बारिस है तो इनको आप रख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है लेकिन दो तीन बारिस लगातार लग गई है काफी ज्यादा इस तरह सब्सक्राइब कर दें वह ज्यादा भी नहीं लेकिन फोड़ी बारिस इनको लगते रहे ऐसे जगा पर आप र जगह रख दीजिए तो इनको बारिस पसंद तो हैं लेकिन बहुत ज्यादा भी नहीं है जो है चंचन के बारिस लगती रहे जब भी बारिस हो ऐसी जगह आप रखें इनको बिलकु सेड में ना रखें तो यह कुछ प्लांट ऐसे हैं जो जिनको बारिस लगनी चाहें जिन